नमस्कार दोस्तों, आप सभी को J&S FARM में स्वागत है। आज मैं आप सभी को एप्पल बेर का प्रूनिंग या कटिंग कैसे किया जाता है, उसका सही तरीका आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इस साल बहुत सारे किसान भाई जो कि एप्पल बेर की खेती शुरू किए हैं, पर उन लोगों को पता नहीं है कि एप्पल बेर की कटिंग कैसे किया जाता है। अगर एप्पल बेर की कटिंग सही समय में और सही तरीके से नहीं किया जाए तो पैदावार अच्छा नहीं आएगा और उनको नुकसान होगा। इसलिए मैं आज आपको सही तरीका और किस किस जगह से एप्पल बेर की कटिंग की जानी चाहिए और किस टाइम पे करना चाहिए, मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, एप्पल बेर की कटिंग जून महीने में की जानी चाहिए, मई के लास्ट और जून की फर्स्ट में। अगर हम मई के आगे से करेंगे तो पहले ही फूटा आ जाएगा पेड़ में और वो बड़ा होके उसमें फूल या फल अच्छा नहीं लगेगा। अगर हम सही समय में करेंगे मई और जून के टाइम पे तो हमारा फल अच्छा लगेगा पेड़ में। तो इसलिए आप लोग मई की लास्ट सप्ताह और जून की पहली सप्ताह में करने के लिए कोशिश कीजिए और ज़्यादा ऊपर से पेड़ को मत काटिए, क्योंकि ज़्यादा ऊपर से अगर आप पेड़ को काटेंगे तो फटने का चांस रहता है। जो अगर सही तरीके से देखिए कैसे मैं काट रहा हूँ। और जब भी आप काटिएगा तो आप तिरछा करके काटिए पेड़ को, नहीं तो वो सड़ने या गलने का चांस रहता है। और पूरा एकदम सटीक से काटिए, क्योंकि वो फटेगा, फट जाएगा तो पेड़ वो नहीं बचेगा। तो दोस्तों देखिए।
तो दोस्तों, आप जब एप्पल बेर की सही तरीके से कटिंग कर लें, उसके बाद उसके ऊपर जो घाव हुआ है पेड़ में, उसके ऊपर ऐसे कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का घोल बनाकर उसको अच्छी तरीके से पेड़ में लगा दें। इसको लगा देने से क्या होगा, पेड़ में जो घाव हुआ है उसमें फंगल का इन्फेक्शन नहीं होगा पेड़ में, और आपका जो पौधे का उम्र सालों साल ऐसे बना रहेगा। बिल्कुल इसी तरह। देखिए दोस्तों कैसे कटिंग हुआ है पेड़ का। तो आप इसी तरह से एप्पल बेर की कटिंग करके उससे ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं और मुनाफा कमा सकते हैं। तो आपको फिर एक नए वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात होगी। नमस्कार।